प्रोटीन। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि प्रोटीन का नामकरण किसने किया। तो प्रोटीन का नामकरण सन 1840 ईस्वी में मल्डर नामक वैज्ञानिक ने किया। किसने किया? मल्डर नामक वैज्ञानिक ने किया। प्रोटीन में क्या क्या होता है? तो प्रोटीन नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक पदार्थ है जो पौधे एवं जंतुओं की कोशिकाओं में प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं, यानी पौधों में भी और जंतुओं की कोशिकाओं में भी। प्रोटीन दाल, मुर्गा, सोयाबीन, गेहूं, मटर तथा अंडपीत में ये पाए जाते हैं। नहीं पूछा जाता कि क्या ऐसा चीज़ खाएं जिससे हमको प्रोटीन की अगर कमी है तो वो पूरा हो जाए। तो दाल, मुर्गा, सोयाबीन, गेहूं, मटर, अंडपित्त में ये सब पाए जाएंगे। प्रोटीन में कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन तथा गंध भी, गंधक भी पाए जाते हैं। अब प्रोटीन का फंक्शन क्या है? फंक्शन ऑफ प्रोटीन। तो प्रोटीन के निम्नलिखित कार्य हैं। पहला, प्रोटीन ऊष्मा और ऊर्जा के निर्माण में सहायक होते हैं। ऊष्मा और ऊर्जा के निर्माण में सहायक होते हैं। प्रोटीन शरीर के वृद्धि में भाग लेते हैं। प्रोटीन में अमीनो अम्ल पाए जाते हैं जो शरीर को रोग से मुक्त रखते हैं। क्रोमोप्रोटीन रक्त में हीमोग्लोबिन तथा आंख में रेटिना के मात्रा को भी बनाए रखता है। कौन सा प्रोटीन? तो क्रोमोप्रोटीन। तो आइए आगे हम जानते हैं, आज प्रोटीन चैप्टर खत्म ही कर देते हैं। अब जानेंगे structure of the protein. Protein एक बृहत अणु वाला संरचना है जो अमीनो अम्ल से निर्मित होता है। प्रोटीन किससे बना होता है? अमीनो अम्ल से। अमीनो अम्ल एक कार्बोक्सिलिक अम्ल है जिसमें अमीनो ग्रुप यानी एन एच टू होता है। अब पूछा जाएगा कि फॉर्मूला क्या होता है प्रोटीन का, तो देखिए इस तरह से फॉर्मूला आपको ड्रा करना है। ये एनसीईआरटी बुक में एकदम इसी तरह से दिया हुआ है। कार्बन को बीच में रखेंगे, सी डबल ओ एच यानी कार्बोक्सिलिक ग्रुप, एक तरफ हाइड्रोजन, एक तरफ अमीनो ग्रुप, एक तरफ आर। पूछेंगे आर क्या है, तो आर एक पार्श्व कड़ी है। ठीक है, अब जानेंगे types of protein. हर एक चीज़ का टाइप्स होता है, तो प्रोटीन क्यों ना जाने कि प्रोटीन का टाइप्स क्या क्या है। तो गुणों के आधार पर प्रोटीन को तीन भागों में बांटा गया है। पहला सिंपल प्रोटीन, जिसको कहेंगे सरल प्रोटीन। वे प्रोटीन जो पेड़ पौधे एवं जीव जंतु दोनों में पाया जाएगा तथा जिसमें गंधक मुख्य रूप से पाए जाते हैं, उसे सिंपल प्रोटीन कहते हैं। कोई दिक्कत? चलिए, अगर कोई भी दिक्कत हो तो आप कमेंट बॉक्स में कीजिए, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो आपको सॉल्व कर दूंगी। दूसरा है कंजुगेटेड प्रोटीन। वे प्रोटीन जो हीमोग्लोबिन तथा नेत्र की रेटिना में पाया जाएगा तथा जिसमें न्यूक्लिक अम्ल एवं फॉस्फोरिक अम्ल पाए जाते हैं, कॉन्जुगेटेड प्रोटीन कहलाते हैं। तीसरा है और लास्ट है डिराइव्ड प्रोटीन यानी व्युत्क्रम प्रोटीन। वे प्रोटीन जो प्राकृतिक क्रियाओं या जल विश्लेषण क्रिया द्वारा बनते हैं उसे डेराइव्ड प्रोटीन कहते हैं। तो कल मैं आपको फैट्स यानी लिपिड्स पढ़ाऊंगी। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.